नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आप देख रहे हैं Traders Dream. आज के इस एपिसोड में डिस्कस करेंगे रिलायंस स्टॉक के बारे में, चूंकि कुछ बड़े अपडेट्स अगेन इस स्टॉक में ट्रेंड होते हुए दिख रहा है। एपिसोड को आगे बढ़ाएं इससे पहले I hope कि आपने प्रीमियम टेलीग्राम को सब्सक्राइब कर लिया है, जो कि बिल्कुल फ्री है। वीडियो पसंद आए तो चैनल को शेयर करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन करें और ऑप्शन ट्रेडर में अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो मार्केट साइंटिस्ट के चैनल को विजिट कर सकते हैं। लास्ट ट्रेडिंग सेशन की क्लोजिंग तो पॉजिटिव दिखी थी, लेकिन एक बड़ा न्यूज़ वायाकॉम 18 के थे, जहां 70% जो निवेश करने थे उसको डिक्रीज कर दिया गया। लास्ट ट्रेडिंग सेशन के एनालिसिस को आप एक बार विजिट करें अगर आपने अभी तक इसको इन डेप्थ नहीं देखा तो। यहां देखेंगे तो 21 अप्रैल को इसके क्वार्टरली रिजल्ट आने हैं और लास्ट क्वार्टर के रिजल्ट जो थे वो बिलो the expectation थे। इस समय क्या एक्सपेक्टेड नंबर्स आ रहे हैं उसको भी आने वाले समय में मैं आपसे जरूर डिस्कस करूंगा। यहाँ यही दो खबर इस समय ट्रेंड हो रहा है और इस समय हमने इन्फोसिस और एचडीएफसी बैंक के रिजल्ट देखे, दोनों रिजल्ट बिलो the expectation रहा। हालांकि इन्फोसिस काफ़ी बुरे रिजल्ट रहे, जबकि एचडीएफसी बैंक के देखें तो थोड़ा बहुत इन the line रहा है। इस समय रिलायंस स्टॉक अपने मेजर रेजिस्टेंस 2360 के ऊपर ट्रेड कर रहा है। अगर इस स्टॉक ने इस प्राइस को रिस्पेक्ट करा तभी लॉन्ग करेंगे, अन्यथा इसी को एसएल लगा करके 2300 और 2260 तक के दो डाउनसाइड टारगेट भी आपको दिख सकते हैं।